दोस्तों, आप में से जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें अच्छे से याद होगा, हमने डिस्कशन किया हुआ है कि भारत को अगर दुनिया की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनना है तो वो बिना शिपिंग लाइन के मान्यवर संभव नहीं है। दुनिया भर से माल भारत आना है, भारत से ग्लोबल एक्सपोर्ट होना है, तो क्या वो अमेरिकी यूरोपियन शिपिंग लाइन के दम पर हो जाएगा? आप बताइए। हमारे देश के पास आज तक अपनी खुद की ग्लोबल शिपिंग लाइन नहीं है, तो वो कैसे बनेगी? जवाब है सरकारी company shipping corporation of India के डिसइन्वेस्टमेंट से। दोस्तों, ये प्रक्रिया अग्रिम चरण में चल रही है, बहुत जल्दी Shipping Corporation of India बिकने वाली है। कारण यह है उसका कि Shipping Corporation of India के बिकने में जो सबसे बड़ी बाधा थी, shipping corporation India land and asset नाम की कंपनी कल से Share Market में लिस्ट हो जाएगी। जिस व्यक्ति के पास Shipping Corporation of India के 100 शेयर्स हैं, उसको shipping corporation of India land assets के 100 शेयर्स मिल जाएंगे। अब ये 100 शेयर उसी व्यक्ति को मिलेंगे जिसके पास मार्च 2023 पिछले साल Shipping Corporation of India के शेयर्स थे, क्योंकि तभी इसकी रिकॉर्ड डेट निकल चुकी है। दोस्तों ध्यान दीजिए, Modi जी की मेहनत से कैसे मुनाफा बनता है। Shipping corporation of India land and asset के 46 करोड़ शेयर हैं, 10 रुपए के दाम पर वो लिस्ट होने जा रहे हैं। कुल मिला के इसके शेयर्स की वैल्यू 460 करोड़ बैठती है। लेकिन जरा कान खड़े कीजिए, shipping corporation of India land and assets के पास जो एसेट हैं, जो जमीन है, जो मकानात हैं, जो बिल्डिंग है, बंबई में है। वैसे बंबई में इनके पास प्राइम प्रॉपर्टी है, उसकी वैल्यू साल 2022 में आंकी गई थी, तब निकली थी 2000 करोड़ रुपए। सोच लो आप, 2000 करोड़ रुपए एसेट की वैल्यू है, मार्केट कैप 460 करोड़ है। तो आप आश्चर्य मत कीजिएगा कि जिन व्यक्तियों ने पिछले साल मार्च महीने में Shipping Corporation of India के शेयर्स होल्ड किए, कल 19 मार्च को उनका जैकपॉट लग सकता है। अगर इस शेयर में अपर सर्किट पर अपर सर्किट ठुके तो मान्यवर हमें कोई आश्चर्य नहीं होगा। मुद्दे की बात दोस्तों यह है, घात लगा के बैठिए।
शिपिंग लाइन भारत को चाहिए, Shipping Corporation of India का डिसइन्वेस्टमेंट होने वाला है। Shipping Corporation of India पर आपने फोकस करना है। ये चर्चा हम कितनी बार किए बैठे हैं। मुद्दे की बात दोस्तों यह है कि मान लिया चलो कि आपने Shipping Corporation of India hold नहीं किया था, Shipping Corporation of India land and asset के आपको शेयर भी ना मिलेंगे डिमर्जर के बाद, किंतु लिस्ट हो जाने दीजिए, क्या पता Mahalaksmi ji की कृपा के अनुसार हमको मौका मिल जाए। मार्केट वैसे भी कमजोर है, लेकिन दोस्तों संभावना बेहद कम है, सच बताएं। इसलिए हम आपसे निवेदन करते हैं कि चलो Shipping Corporation of India land and asset आपको नहीं मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, Shipping Corporation of India को देख लीजिए मान्यवर, वो भी बहुत नीचे सस्ते दाम पर मिलती है। अभी 200 के लेवल पर खड़ी हुई है, 160 पर बहुत मजबूत सपोर्ट है। दूसरा, Shipping Corporation of India का आप होल्डिंग पैटर्न देख लीजिए, म्यूचुअल फंड्स जीरो होल्डिंग रखते थे इस कंपनी में, लेकिन अब उन्होंने ये हिस्सेदारी बढ़ा के तीन परसेंट कर दी है। तो आप सवाल पूछिए कि म्यूचुअल फंड्स को Shipping Corporation of India में ऐसा क्या दिख गया। ये Shipping Corporation of India मान्यवर 10-12 के पीई पर मिलती है, बेहद सस्ती कंपनी है। तो आप इस कंपनी को एक दो महीने, एक दो साल के नजरिए से मत देखिए। अगर इसका डिसइन्वेस्टमेंट होता है, बड़ी-बड़ी कंपनियां जैसे कि वेदांता इसमें हिस्सेदारी खरीदती हैं, अगर इसका ओनर बदलता है, ये सरकारी से प्राइवेट कंपनी हो जाती है, और अगर ये भविष्य की ग्लोबल शिपिंग लाइन कंपनी बनती है तो मान्यवर वैल्यू अनलॉकिंग कितनी भयंकर होगी उसका अनुमान लगाएंगे तो आप सीट से बैठे-बैठे गिर पड़ेंगे। परंतु दोस्तों अभी हम Shipping Corporation of India पर कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं, क्योंकि जो हम रिकमेंडेशन देते हैं वो अपने क्लाइंट्स को देते हैं। मान्यवर यूट्यूब का प्लेटफॉर्म है, किसी व्यक्ति को रिकमेंडेशन दे देंगे, हम कहेंगे कुछ, वो समझ कुछ लेगा, करेगा कुछ और, फिर बाद में हमें ही घरे आएगा। इसलिए हम केवल अपने क्लाइंट्स को ही रिकमेंडेशन देते हैं। तो आपसे निवेदन है कि आप ये निवेश की कला सीख लीजिए। सुनी सुनाई बातों पर निवेश बहुत कर लिया आपने, जिन्होंने किया वो आज ट्रैप हुए बैठे हैं। मुद्दे की बात है, निवेश करने की ये कला सीखने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके Atmanirbhar Investor फ्यूचर एवं ऑप्शंस कोर्स जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए। 25 मार्च होली तक हमारे सभी कोर्सेज के ऊपर 50% डिस्काउंट मिल रहा है, उसका लाभ जरूर उठाइएगा महोदय।